हेलो दोस्तो आज मैं आपके लिए एक small business idea लेकर आया हूँ दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जिस product के manufacturing के बारे में देखने वाले है उस product के demand हमारे इंडिया में बहुत ही ज्यादा है तो ऐसे में अगर आप इस business को start करते हो तो इससे आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा हो सकता है तो चलिए दोस्तो आज के business idea देख लेते है दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबा दें तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको कपूर making business के बारे में बताने वाला हूँ जिसको आप कफूर भी कह सकते हो तो चलिए दोस्तो सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि कपूर क्या होता है और उसकी market में requirement कितनी है तो दोस्तो कपूर इक ऐसी चीज़े जिसको आप भगवान की पुजा करने के लिए इस्तमाल करते है दोस्तो कपूर का इस्तमाल ज्यादा तर हर करों में सुबे पुजा में किया जाता है और इसका सबसे ज़्यादे इस्टमाल बड़े-बड़े मंदीरों में किया जाता है यानि कि इस कपूर की requirement daily हर गर में पढ़ती है तो ऐसे में अगर आप इस business को start करते हो तो इसमें आप selling बड़ी आसानी से कर सकोगे तो चलिए दोस्तो अभी मैं आपको complete details बता देता हूँ कि कपूर manufacturing business को करने के लिए आपको कौन सा machine खरीदना पड़ेगा इस business में आपको कौन से raw material की जरूरत पड़ेगी ये दोनों आपको कहां से मिलेगा और उसकी price किया है साथ में दोस्तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस business को करने के लिए आपको कितना investment करना पड़ेगा और इस business को start करने के बाद आपको इस business के कितना मुनाफ़ा हो सकता है तो दोस्तो अगर आप ये सारी बाते जानना चाहते हो तो please इस video को end तक देखेगा तो दोस्तो कपूर बनाने का business start करने के लिए आपको एक machine खरीदना पड़ेगा और दोस्तो इस business में आपको केवल एक ही raw material की जरूरत पड़ेगी इस business में आपको raw material के तोर पे comfort powder की जरूरत पड़ेगी और दोस्तो ये powder आपको per kg 300 रुपे के इसाब से मिल जाएगा तो दोस्तो इस business में machine को किस तरह से operate करना और इस machine को use करने के बाद आप किस तरह से कपूर बना सकते हैं उसके बारे में मैं एक आपको live video दिखा देता हूँ तो दोस्तो ये है कपूर making machine इसको कोई भी बड़ी आसानी से operate कर सकता है इस machine से कपूर बनाने के लिए सबसे पहले आपको उपर दियेगे basket के अंदर comfort powder डालना पड़ता है और जैसे ही आप switch कॉन करते हो कुछ इस तरह से कपूर बनकर ready हो जाएगा दोस्तो ये एक single paste machine है क्यानी कि इसको आप अपने गरी की बिदली से भी चला सकते हो दोस्तो इस machine का इस्तिमाल करने के बाद आप कुछ इस तरह से कपूर बना सकते हो आप इस कपूर को बनाने के बाद प्लास्टिक की bag में या फिर एक प्लास्टिक के डबे के अंदर pack करके market में बेच सकते हो आपका packing जितना ही अच्छा होगा उतना ही ज्यादा पैसा आपको आपके product का मिलेगा तो चलिए दोस्तो अभी मैं आपको इस business में होने वाले मुनाफ़े के बारे में details में बता देता हूँ तो दोस्तो सबसे पहले इसका मुनाफ़ा जानने के लिए हमको machine की capacity को जानना ज़रूरी है तो दोस्तो आम तोर पर कोई भी कपूर making machine आपको एक गंटे के अंदर total 5 kg कपूर बना के दे सकता है यानि कि दोस्तो अगर आप इस machine को दिन के 10 गंटे तक चलाते हो तो इस machine से आप per day का 50 kg कपूर तयार करके रख सकते हो दोस्तो अगर आप इस कपूर को कहीं पर भी market में selling करने चाहेंगे तो 1 kg कपूर के पीछे आपको minimum 50 रुपे मिल चाहेंगे यानि कि दोस्तो ये छोटी सी machine आपको per day का 2,500 रुपे का मुनाफिवाला माल तयार करके दे सकती है यानि कि ये small business करके आप per मेने का 75,000 रुपे तक कमा सकते हैं पर दोस्तो किसी भी business में उसका profit उसकी selling पर depend रहता है यानि कि आप जितना ज़्यादा selling करोगे आपको उतना ज़्यादा मुनाफ़ा होगा और दोस्तो अगर इस business के अंदर हम marketing की बात करें तो इस business में marketing आप कहीं सारे तरीकों से कर सकते हो जैसे कि आप ये कपूर को packing करने के बाद किसी all seller को बेच सकते हो किसी कीराने की दुकान पर बेच सकते हो और यहां तक जहां आप पर भी पुजा का माल सामन मिलता है वहां पर भी जाके आप इसको all seller के भाव पर दे सकते हो और इस business को करके अच्छे से अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हो तो दोस्तो मुझे आसा है कि आपको इस business idea चरूर पसंद आगा तो जल्दी से इस वीडियो को like कर दो और इस business के बारे में मेरे को कोई भी सवल आप पूछना चाते हो तो निचे comment करके मेरे को पूछ सकते हो और साथ मैं comment में ये भी लिखना कि ये business idea आपको कैसा लगा और दोस्तो इस वीडियो को हो सके उतना share करना क्योंकि आपके एक्सेस करने से किसी को एक अच्छा सा business idea मिल सकता है अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हो तो हमारी चैनल को subscribe पर देना क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए ऐसे नए नए business idea लेकर आता रहता हूँ यह दोस्तों फिर मिलते एक नए business idea के साथ